हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricket expert में। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज 9 अक्टूबर से W.A.C.A Perth के ग्राउंड पर खेला जाना है। दोस्तों, इस ग्राउंड को Optus Stadium के नाम से भी Sponsership reason के नाम वजह से जाना जाता है और आज के इस वीडियो में हम Optus Stadium यानी कि W.A.C.A Perth क्रिकेट स्टेडियम के पिच का प्रीव्यू करेंगे, आपको बताएंगे इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले इस पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले में पर्थ की ये पिच कैसा खेल दिखाएगी। तो काफ़ी ज़बरदस्त वीडियो होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर आल वाला बटन ऑन कर लीजिए और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो Facebook page को लाइक करने के साथ साथ फॉलो करना ना भूलिएगा। दोस्तों बात करें दोनों देशों के बीच होने वाली इस तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज की इंपॉर्टेंस के बारे में, तो ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के प्रिपरेशन के क्रम में बहुत ही इम्पॉर्टेंट सीरीज है, क्योंकि इन तीनों मुकाबलों के बाद ही इन दो मजबूत टीमों को direct T twenty world cup में पार्टिसिपेट करना है। और जहां पर इंग्लैंड की टीम सात टी ट्वेंटी मैचों की एक लंबी सीरीज में पाकिस्तान को चार तीन से हरा के आ रही है, तो दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया की टीम वेस्टइंडीज को अपने घर में दो शून्य से शिकस्त देने के बाद यहाँ पर पहुंची है। दोस्तों बात करें पर्थ की पिच के बारे में, तो पर्थ की पिच शुरू से ही तेज गेंदबाजों की मददगार पिच मानी जाती है। हालांकि टेस्ट मैचों में ये ज़्यादा खतरनाक होती है बल्लेबाजी के लिए, लेकिन लिमिटेड ओवर के क्रिकेट में टी ट्वेंटी हो या फिर ओडीआई क्रिकेट, यहाँ पर आमतौर पर फ्लैट पिच प्रोवाइड की जाती है। इसके अलावा यहाँ पर बाउंड्री साइज कुछ छोटी है और आउटफील्ड काफ़ी तेज है, तो इस लिहाज से यहाँ पर स्कोर भी अच्छे बनते हैं, जबकि पर्थ का इतिहास रहा है तेज गेंदबाजों की मदद करने के लिए। वहीं पर दोस्तों बात करें यहाँ के स्टैट्स की, तो केवल एक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला 2019 में हुआ था पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, और इस मुकाबले में दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को हरा दिया था। पहले इनिंग में 106 रन बने थे, पाकिस्तान ने बनाए थे, जिसको चेज करते हुए कंगारू टीम ने यहां पर 11.5 ओवर में ही बिना कोई नुकसान के 109 रन बना लिए थे और मुकाबला अपने नाम किया था। दोस्तों पर्थ की पिच के और अगर हम नज़र डालें तो यहाँ पर शॉर्ट गेंदबाजी की ज़्यादा उपयोग की जाती है, फुलर लेंथ की डिलीवरी से थोड़ा बचते हैं गेंदबाज, क्योंकि यहाँ पर स्टेट बाउंड्री काफ़ी छोटी है और आसानी से बाउंड्रीज हो जाती है, तो इस लिहाज से यहाँ पर शॉर्ट पिच बढ़िया से खेलने वाले बल्लेबाज ज़्यादा सफल होते हैं। वहीं पर शॉर्ट डिलीवरी पर फंसने वाले बल्लेबाज थोड़ा सा मुश्किल फेस करते हैं। वैसे दोस्तों बात करें टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में पर्थ क्रिकेट के इतिहास के बारे में, तो पर्थ के इस पिच पे कुल मिला के 21 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 13 मुकाबले तो चेज करने वाली टीम ने 8 मुकाबले जीते हैं। पहले इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ सड़सठ, जबकि हाईएस्ट टोटल यहां पर पर्थ स्कॉचर्स का है, जिन्होंने 20 ओवरों में 3 विकेट पर दो रन बनाए थे, जबकि लोवेस्ट टोटल की बात करें तो यह भी पर्थ स्केचर्स के ही नाम है, जिन्होंने मात्र उन्यासी रन बना के ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें इस 21 मुकाबलों में तो 150 से नीचे चार बार 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में चार बार 170 से एक सौ नवासी के बीच में 10 बार तो 190 प्लस भी तीन बार स्कोर बना है। मतलब यहाँ स्कोर भी ठीक बनते हैं। कुल मिला के यहाँ पर बैलेंस क्रिकेट हमको देखने वा, को मिलने वाला है। वैसे अगर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इन दोनों ही टीमों का T head to head stats अगर हम खंगालें तो काफ़ी रोमांचक मुकाबला देखने को मिलता है। दोनों ही टीमों के बीच अब तक कुल मिला के बीस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले हो चुके हैं। दस बार ऑस्ट्रेलिया ने तो नौ बार इंग्लैंड ने बाजी मारी है, एक मुकाबले का रिजल्ट नहीं निकल सका है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है इस पहले टी ट्वेंटी में जीत के साथ आगाज कौन सी टीम करेगी? कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।